Class 3, Subject Math, Chapter 2, Number, Topic Today's topic is Least Number and Smallest Number and Greatest Number and Biggest Number जैसा कि Topic से पता चल रहा है, आज हम लोग छोटी सी छोटी संख्या के बारे में और बड़ी संख्या के बारे में जानेंगे पिछले classes में जैसा कि आपने पढ़ा है 1-digit number, 2-digit number and 3-digit number के बारे में Class 3 में आप लोगों के पढ़ना है 4-digit number and 5-digit number तो यहां पर फीड से मैं आप लोगों को रुपीर करती हूँ पिछले classes वाले A smallest number of 1-digit is 1, biggest number of 1-digit is 9, a smallest number of 2-digit is 10, biggest number of 2-digit is 99, a smallest number of 3-digit is 100, biggest number of 3-digit is 999 अब त्री क्लास में जैसा कि आपको मैंने बताया कि पढ़ना है 4-digit and 5-digit के बारे में तेहां से हम लोगों को क्या है 4-digit number के बारे में बता रहें A smallest number of 4-digit is 1,000, biggest number of 4-digit is 9,999 A smallest number of 5-digit is 10,000, biggest number of 5-digit is 99,999 जैसा कि आप लोग ने उपर से देखा, 1-digit की सबसे छोटी सी छोटी संख्या कौन सी हो गई 1, और बड़ी सी बड़ी संख्या 1-digit की 9 उसी तरह smallest number of 2-digit, 2-ang की सबसे छोटी संख्या 10, और 2-ang की सबसे बड़ी संख्या 99 तीन अंकी सबसे बड़ी संख्या, छोटी संख्या 100, तीन अंकी सबसे छोटी संख्या क्या हो गई? 100 और तीन अंकी सबसे बड़ी संख्या क्या हो गई? 999 फोर अंकी की 4-digit की सबसे छोटी संख्या 1,000 और फोर नंबर की सबसे बड़ी संख्या कौन सा हो गया? 9999 सबसे परी संख्या को गया होगता है कि उस तरह कि आर्व शोर्टी शच्मारे City ऊवस्या और सबसे बड़ी संख्या और chip i obviously video दो सबसे चताय लोग देखोग diyorsun कि आ सबसे बड़ी संख्या यह आगे को आपको प्लेस भेलू के बारे में बताना है जो कि मेरे अगले क्लास में आप लोगों को बताऊंगी आज तर के लिए इतना ही That's all, thank you